हम आपके लिए लेके आए हैं अपनी एजी रेसिपी और इसको बना सकता है तो हम बनाना शुरू करते हैं इससे पहले आप जल्दी-जल्दी मेरी चैनल को सब्सक्राइब कर देता कि आपको आने बाली वीडियो और अजयर्ची रेसिपी तो हमने इसके लिए है चॉकलेट आ पिस्ता चॉकलेट ली है यह कंपाउंड चॉकलेट आती है तो आप इस तरह से स्लैप में ले सकते हैं किस भी डिपार्टमेंटर स्टोर से इसली मिल जाती है इसके लिए है मैंने तीन स्लैप और यह मैंने ले लिया है पान के पत्ते या फिर आप मीठा पान भी ले सकते है मैंने उसमें कथा एड नहीं कराया है यह मैंने मीठा पान ले लिया है और एक मैंने लिया है पान का पता तो यह इसको ऐसे फोल्डी कर देते हैं इसको हम बीच में से कर लेंगे कट यह देखिए इस तरह से मैंने कट कर लिया है इसमें मैंने एड की है थोड़ी सी सौफ वैस आप चाहिए तो अगर आपके पास मीठा पान नहीं है तो आप गुलकंद की दो चमच ले और इस तरह से मीठी सॉफ ले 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 और थोड़ी सी चैरी ले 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 गुलकंद से इसमें जो टेस्ट आता है फज में वह बहुत ही यम्मी लगता है और चैरी वीस में बहुत ही टेस्टी लगती है आप कलर फूट टूटी-फूटी भी ले सकते हैं तो यह देखिए यह मैनने इसके लिए हैं तीन स्लैप का एक स्लेब इसका 100 ग्राम का है तो इसलिए मैंने इसके 3 स्लेब ले लिए हैं तो इनको हम कर लेंगे बारी कट और इधर लेंगे एक पैन का मतलब हीं नहीं है कि मैने इसको baptized मैल्ट किया है डिरेक्ट तो आपको इसी के नीचे बाउल में एक पानी रखना पड़े गा और डबल बॉयर मैधार चॉटलेट मैल्ट करने पड़ेगी करा किम जो में इसमें रखने गे टोगे में यह वह उघाना डिया हैพ univers और 60 ग्राम एड़ करेंगे हम इसमें condensed milk condensed milk इसमें add करने से क्या होगा कि यह बहुत ही smooth हो जाती है क्योंकि हम जो first बना रहे हैं वो थोड़ा smoothie होता है और condensed milk डालने से यह lifetime piece की बढ़ जाती है तो आप इस तरह से condensed milk made ले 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 और किसी भी company का ले सकते हैं इसमें add कर दें 60 gram इसको कर देंगे हम अच्छे से mix अगर आपको लग रहा है कि अच्छे से mix नहीं हो पर है या तो इसको microwave में 30 second के लिए रख दें या पिर जो हमने double baller method से पानी गर्म किया था उसके ओपर 2 मिट के लिए रख दें इसमें हमने add किया है two table spoon नानिल का बुरादा और हम इसमें अब add कर देंगे अपनी मीठा पान और cherry जो हमने mix करके रखी थी वो भी हम इसमें add कर देंगे इन सबको कर देंगे mix तो यह देखिए बहुत ही soft सा mixture एक हमारा first का ready हो गया है अब इसमें add कर देंगे हम half teaspoon इलाइची पाउडर और इसको भी कर देंगे अच्छे से mix यह optional है इलाइची पाउडर आपको अच्छा लगी तो आप इसमें add करें otherwise आप उसको skip भी कर सकते हैं यह हमने एक ट्रेलेरी है और उसमें हम अपना सारा फ़ज एड़ कर देते हैं नीची चाहिए तो आप हलका से बटर यूज कर लें या फिर आप बटर पेपर भी add कर सकते हैं मैंने हलका से बटर लगाया हुआ था वैसे easily बहुत ही निकल जाती है इसमें कोई भी problem नहीं आती तो किसी भी spatula की help से आप इसको चैसे set कर दें उपर से मैं इसमें add कर रही हूँ हलकी सीज मीठी soft और हलका सा हम add कर देंगे नारीव का बुरादा उससे क्या होगा कि यह बहुत ही good looking लगेगा और बच्चा की तो यह favorite ही होने वाली है मेरी घर में जब भी मैं इसको बना दी हूँ यह बहुत ही ज़्यादर प्रसंद की जाती है इसको हम हलके से set कर देंगे और बस 10 मिंट में यह आपकी अच्छे से set हो जाता है जो आपकी फ़र्ज है अगर आपको लगता है कि अभी set नहीं हुई तो इसको 10 मिंट और छोड़ दें यह देखे यह फ़र्ज हमारा set होने लगा है तो हम क्या करेंगे इसमें इसी time पर cut का निशान लगा देंगे क्योंकि फिर अच्छे से set होने के बाद इसमें cut करने में थोड़ी सी problem आती है अभी यह थोड़ी smooth है इसलिए फटाफट से यह cut हो जाती है तो only हम इसमें अभी cut के निशान add कर देंगे और इसको हम निकाल लेंगे 5 मिंट बाद पांच से 10 मिंट पार जिब लगे आपको कि आपकी फट अच्छे से set हो गई है आप उसको निकाल लें देखिए मैं आपको निकाल के दिखाती हूँ मेरी अच्छे से set हो गई है यह देखिए तो लग रही है ना बहुत ही tasty और यह जो फट है यह सब को ही बहुत पसंद आन वाला है आप अगर चाहिए तो इसमें पान का जो essence आता है two drops वो भी add कर सकते हैं क्योंकि मैंने इसमें मीठा पान एड किया था इसलिए मैंने इसमें कोई addition नहीं किया यह ऐसी हम सारे pieces को cut कर लें यह देखिए तो फिर जल्दी जल्दी आप भी बनाकर ready करें और मुझे जर जटपट बने वाली recipe है और यह काफी time तक आप इसको store कर सकते हैं क्योंकि इसमें ना हमने milk add किया है ना हमने इसमें पानी add किया है और ना ही कोई दूद्या मलाई add की है तो इसलिए इसको हम काफी time तक store करके easily रख सकते हैं तो आप भी इस तरह से बनाएं और मुझे comment section box मे के जरूर बताएं कि आपकी जो पानफर्स की recipe है वह कैसी बनी और आपको कैसे लगी तो मिलते हैं next video में एक नही रेसिपी के साथ तब तक आप मेरी recipes को और मेरी चैनल को लाइब करना शेयर किने और सब्सक्राइब करना बूलें जांदे से जादे से जादे में शेयर के